नमस्कार, रात के नौ बज रहे हैं। मैं राकेश शर्मा आपके रूबरू हूं। आज पूरा दिन भर की बड़ी खबरों, बड़ी अपडेट को लेकर के क्या कुछ खास आज पूरा दिन भर रहा है और क्या बड़े घटनाक्रम कल भी होने वाले हैं, क्योंकि कल कैबिनेट की महत्वपूर्ण बैठक आयोजित होनी है और उस बैठक में किस तरह की चर्चा होनी है, किन विभागों, किन सरकारी कर्मचारियों को इस जो कैबिनेट की बैठक है इससे उम्मीदें लगी हुई हैं और क्या फैसले का ला सकते हैं, इसकी चर्चा आपके साथ इस बुलेटिन के माध्यम से साझा करेंगे। हिमाचल के लिए बड़ी खबर निकल करके आई है अग्निवीरों को लेकर के। तमाम जो पूरा देश भर है काफ़ी तपिश जो है देखने के लिए मिल रही थी। अग्निवीरों को जो चार साल के बाद जिन्हें रिटायर किया जाएगा, जो घर वापस लौटेंगे, उन्हें रोजगार के आगे के प्रबंध किस तरह के रहेंगे, किस तरह से उन्हें रोजगार मुहैया हो सकेगा, अब इस पे चर्चा शुरू हो गई है, क्योंकि जो चार साल की नौकरी उनकी रहेगी उसके बाद तमाम जो इंतज़ाम होंगे उस पर सरकार किस तरह से अब विचार फिलहाल कर रही है और क्या आगे कदम उठाए जा सकते हैं, इसकी जानकारी आपसे साझा करेंगे, क्योंकि आज एक बड़ी बात निकल करके सामने आई है। ये क्या है, इसकी जानकारी आपसे साझा करेंगे। इसके साथ कैबिनेट बैठक की चर्चा करेंगे। कल कैबिनेट की बैठक आयोजित होने वाली है और इस बैठक में किस तरह के प्रस्ताव सामने लाए गए हैं, किन कर्मचारियों के ऊपर या जो कर्मचारियों के तमाम जो मसले हैं या प्रदेश भर की जो तमाम घटनाक्रम पिछले दिनों हुए हैं उनसे जुड़े हुई जो तमाम बातें हैं उस पर चर्चा कल हो सकती है और कौन-कौन से जो एजेंडे हैं वो कैबिनेट की बैठक के लिए गए हैं, इसकी बात आपके साथ साझा करेंगे। जिला परिषद को बड़ा झटका लगा है। जिला परिषद के लिए एक अच्छी खबर नहीं है और क्या खबर है, ये कहाँ से निकल करके आई है, क्या फैसला है और आगे आने वाले समय में जो जिला परिषद के तहत कर्मचारी पूरे प्रदेश भर में है वो किस तरह के कदम उठा सकते हैं, किस तरह से उन्हें राहत मुहैया हो सकती है, इसकी बात करेंगे। लोक सेवा आयोग का रेगुलेशन को लेकर के बड़ी चर्चा आज हो रही है और कल कैबिनेट में भी इसके ऊपर चर्चा सुनाई दे सकती है, इसकी भी बात करेंगे और इसके रेगुलेशन को बदलने की बात कही जा रही है, क्यों बदला जाएगा रेगुलेशन, इसकी जानकारी आपसे साझा करेंगे। TGT, JBT, JOAIT 817 की भी बात करेंगे और तमाम अन्य खबरें जो आज चर्चा में रही हैं, तमाम घटनाक्रम पूरे प्रदेश भर के जो रहे हैं उसकी बात आपके साथ इस में साझा करेंगे। फिलहाल मौसम की बात करते हैं। बुलेटिन की शुरुआत मौसम से करें तो 27 जून से मौसम की करवट का जो अंदाजा, अंदेशा है वो मौसम विभाग की तरफ से जताया गया है और येलो अलर्ट की चेतावनी दी गई है। भारी बारिश होने की संभावना है और जो अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र हैं वहां हल्की बर्फबारी भी हो सकती है और इस वजह से आने वाले दिनों में अब ठंड बढ़ने की संभावनाएं बढ़ गई हैं। 27 और 28 को मौसम विभाग की तरफ से ये येलो अलर्ट जो है वो जारी किया गया है। बात बम्पर भर्तियों की करते हैं, क्योंकि नौकरियों की जो अधिसूचना है वो कहीं ना कहीं बाहर निकल करके आ रही है और इस बार जो भर्तियां हैं वो पशुपालन विभाग में होने वाली हैं। 60 पद भरे जाने वाले हैं पशुपालन विभाग में और इन पदों के लिए जो हालांकि अधिकारी वर्ग में ग्रेड 1 के लिए ये भर्ती प्रक्रिया होगी और इसमें 26 जुलाई को आखिरी तारीख तय की गई है। 26 जुलाई तक आवेदन किए जा सकते हैं। इसमें कुल जो 60 पद भरे जाने हैं उसमें सामान्य श्रेणी की अगर बात करें तो 34 पद सामान्य श्रेणी में भरे जाएंगे और इसके साथ ही एससी वर्ग में 8, ओबीसी में 7, एसटी में 4 और जो अन्य पद हैं वो पूर्व जो कर्मचारी, जो पूर्व सैनिक हैं उनके लिए आरक्षित किए गए हैं। और वेतन की बात करें तो चयन के बाद 40,392 का मासिक भुगतान किया जाएगा। अनुबंध के आधार पर ये पद भरे जाने हैं और इसके लिए 26 जुलाई आखिरी तारीख तय की गई। 18 से 45 वर्ष आयु के जो हैं आवेदक हैं वो इसमें अपना आवेदन कर सकते हैं। पशुपालन विभाग की ये भर्ती प्रक्रिया आयोजित हो रही है। बात दमकल कर्मचारियों की करते हैं। दमकल कर्मचारी नाराज हो गए हैं सरकार से। दमकल कर्मचारियों का कहना है कि जो वेतन विसंगति को लेकर के उनका मामला चल रहा है उसे फिलहाल हल नहीं किया गया है। जो तमाम विभाग उनके साथ जोड़े जाते हैं, पुलिस विभाग है, वन विभाग है या अन्य जेल वार्डन भी हैं, उनके भी जो ग्रेड पे है उनमें बदलाव किया गया है। 2012 का संशोधित वेतनमान उन्हें दिया जा रहा है। इसमें लिपिक को बेसिक पे 10,300 से 34,800 और ग्रेड पे 3,200 दिया जा रहा है। लेकिन जो दमकल विभाग के कर्मचारी हैं उनके लिए कोई फैसला नहीं हो पाया है और वो 2000 के जो उन्हें पे बैंड है उसी पे अभी तक बने हुए हैं और इस वजह से उनमें आक्रोश बना हुआ है। और अग्निशमन दमकल विभाग के कर्मचारियों ने आने वाले दिनों में आंदोलन की चेतावनी सीधे तौर पर सरकार को दे दी है। कर्मचारियों का कहना है कि पूरे प्रदेश भर में जो तमाम कर्मचारी दमकल विभाग से जुड़े हुए हैं उन्हें एकजुट किया जाएगा और इस आंदोलन को आगे बढ़ाया जाएगा ताकि सरकार उनके पक्ष में फैसला ले, उन्हें उनकी जो मांगे हैं उन पर विचार करे और उनका समाधान कहीं ना कहीं किसी स्तर पर निकाला जाए।
बात मेडिकल कॉलेज की भी करते हैं। लंबे समय से मेडिकल कॉलेज में प्रिंसिपल के पद खाली चल रहे थे। अब इन पदों पर जो प्रिंसिपल हैं उन्हें तैनात करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। तीन बड़े नाम सामने आए हैं, इन इन्हें जो प्रिंसिपल के तौर पर तैनात किया जा सकता है। डीपीसी को स्वास्थ्य मंत्री की मंजूरी दे दी गई है। स्वास्थ्य मंत्री ने इनकी डीपीसी पे हस्ताक्षर कर दिए हैं और इसके बाद ये जो फाइल है इसे मुख्य मंजूरी के लिए जो आगामी प्रक्रिया के लिए आगे बढ़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री इस पे हस्ताक्षर करेंगे और उसके बाद जो तीन मेडिकल कॉलेज हैं, आईजीएमसी शिमला, मंडी और नाहन, इन यहाँ पे तीनों कॉलेजों में स्थायी प्रिंसिपल की तैनाती जो है वो हो जाएगी। जिन वरिष्ठ चिकित्सकों की डीपीसी तैयार हुई है उनमें डॉक्टर सोढ़ी, डॉक्टर अजय सूद और डॉक्टर सीता ठाकुर शामिल हैं। आज ऊर्जा विभाग का एक कार्यक्रम संपन्न हुआ है। इसमें ऊर्जा मंत्री ने कहा है कि जल्द ही पूरे प्रदेश भर में 10 मेगावाट बिजली का उत्पादन घर की छतों से होगा और जो पन बिजली और कोयला से बिजली उत्पादन के ऊपर केंद्र सरकार अभी तक निर्भर थी, उसे अब सौर ऊर्जा में परिवर्तित करने की तैयारी चल रही है और हिमाचल को इस संबंध में 10 मेगावाट का लक्ष्य दिया गया है। इसे हासिल करने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं और सौर ऊर्जा विभाग इस लक्ष्य को जल्द ही हासिल कर लेगा और इसके लिए पूरे प्रदेश भर में अलग अलग जगहों पर सेमिनार का आयोजन किया जा रहा है, जिनके माध्यम से जानकारी जो है वो लोगों तक पहुंचाई जा रही है और जो लोग हैं वो सौर ऊर्जा के जो संयंत्र, जो प्रोजेक्ट हैं, अपने घरों की छतों पर लगा रहे हैं। बात कैबिनेट की करते हैं। कल कैबिनेट की बैठक आयोजित होने वाली है। महत्वपूर्ण ये बैठक है और तमाम विभागों की नज़रें, जो कर्मचारी हैं उनकी भी नज़रें और अन्य जो आम लोग हैं उनकी भी नज़रें इस कैबिनेट के ऊपर लगी हुई हैं। सबसे बड़ी बात जल शक्ति विभाग के लिए है। रोजगार को लेकर के बड़ी चर्चा कल, बड़ी बहस कैबिनेट में होने वाली है। चार हजार पैरा वर्कर के पद जो हैं वो भरे जा सकते हैं। जल शक्ति विभाग में इसको मंजूरी मिल सकती है। जल शक्ति विभाग की ओर से कैबिनेट में ये फाइल प्रस्तावित की गई है और इस चर्चा के बाद ये फैसला लिया जाएगा कि पैरा वर्कर के जो जल शक्ति विभाग में तमाम पद भरे जाने हैं उन्हें किस तरह से भरा जाएगा। पीडब्ल्यूडी में हालांकि अभी तक पाँच हजार पदों की भर्ती प्रक्रिया शुरू की गई है और उसके साथ ही अब जल शक्ति विभाग में भी ये भर्ती आयोजित होगी। जल शक्ति विभाग में जो वर्कलोड पिछले दिनों बढ़ा था उसके बाद कर्मचारियों की ज़रूरत महसूस की जा रही थी और इस संबंध में जल शक्ति मंत्री ने भी ये बयान दिया था कि आ, हमें ज़्यादा से ज़्यादा कर्मचारियों की आवश्यकता है और इस बात को कैबिनेट में लेकर के जाएंगे। लगभग चार हजार जो पैरा वर्कर हैं उनके पद जल्द भरे जाएं, इसकी अब संभावना कैबिनेट से जुड़ गई है। कल कैबिनेट की बैठक होनी है और बड़े स्तर पे इस भर्ती प्रक्रिया को लेकर के चर्चा होगी।
कैबिनेट की बैठक में दूसरा महत्वपूर्ण एजेंडा मानसून सत्र को लेकर के भी है। विधानसभा का मानसून सत्र अब आयोजित होने वाला है। मानसून सत्र की तैयारियाँ जो हैं वो कैबिनेट की बैठक के साथ ही शुरू हो जाएँगी। प्रदेश सरकार ने जो अपना एजेंडा कैबिनेट की बैठक के लिए तैयार किया है उसमें राष्ट्रपति चुनाव को साथ जोड़ दिया है, यानी 18 जुलाई को राष्ट्रपति के जो चुनाव होने हैं उसके साथ ही कैबिनेट की बैठक को जोड़ने, माफ करिएगा, विधानसभा का जो मानसून सत्र है उसे शुरू करने की जो तैयारियाँ हैं वो की जा रही हैं और कैबिनेट की बैठक में इस पे मोहर लगती है तो जुलाई में राष्ट्रपति चुनाव के साथ साथ ही मानसून सत्र भी शुरू हो जाएगा। और इस दौरान विधानसभा में, क्योंकि ये मानसून सत्र के बाद सीधे चुनाव में जाना है सरकार को, तो मानसून सत्र में गर्मा गर्म बहस जो है वो देखने के लिए मिलेगी। तमाम जो विधेयक हैं वो मानसून सत्र में लाए जाएंगे और इस दौरान जो अभी तक जो उम्मीदें पूरे प्रदेश भर में प्रदेश सरकार से लगी हुई हैं, जो मांगे पूरी नहीं हो पाई हैं, उन्हें भी पूरे होने की संभावना अब मानसून सत्र में रहेगी। फिलहाल 18 जुलाई से ये मानसून सत्र शुरू हो सकता है राष्ट्रपति चुनाव के साथ। हालांकि कल कैबिनेट की मोहर इस पे लगनी है और उसके बाद ये तय होगा कि मानसून सत्र की स्थिति किस तरह से रहेगी, कब इसे शुरू किया जाएगा। यूजीसी स्केल को लेकर के भी कल बड़ी चर्चा कैबिनेट की बैठक में सुनाई देगी। इसका, इसकी भी फाइल कैबिनेट में मूव हुई है और इस पे चर्चा होनी बाकी है। इस और कैबिनेट की बैठक के बाद ही ये फैसला यूजीसी को लेकर के भी कल सामने आ सकता है। ये एक बड़ा एजेंडा इस कैबिनेट की बैठक में शामिल है। शहरी गारंटीड रोजगार योजना पर भी पहली बार एक्ट जो है वो कल कैबिनेट में सामने आ सकता है। इसे लेकर के भी एजेंडा प्रस्तावित किया गया है बैठक के लिए और चर्चा बैठक में सुनाई देगी। लोक सेवा आयोग के चेयरमैन और सदस्यों को पेंशन की जगह फिक्स्ड अकाउंट अमाउंट देने की बात कही गई है और इस की प्रस्तावना जो है वो कैबिनेट के लिए की गई है। चेयरमैन और मेंबर को अलग-अलग परिभाषित करने के लिए रेगुलेशन में बदलाव हो सकता है। ये एक बड़ी बात निकल करके आज सामने आई है और कैबिनेट में इसे प्रस्तावित किया गया है। लोक सेवा आयोग को लेकर के भी कैबिनेट में कल बड़ी चर्चा होने की संभावना है। चेयरमैन और मेंबर अलग-अलग परिभाषित करने के लिए रेगुलेशन में बदलाव किया जा सकता है, यानी जो अभी लोक सेवा आयोग का रेगुलेशन है उसे आ, कल कैबिनेट की बैठक में चर्चा में रखा जाएगा और उसके बाद उसमें आवश्यक जो बदलाव हैं वो किए जा सकते हैं। जिला परिषद की बात करते हैं। जिला परिषद कर्मचारियों के लिए बड़ा झटका है, क्योंकि जिला परिषद कर्मचारी उम्मीद लगा रहे थे तमाम जिला परिषद के अधीन जो कर्मचारी हैं कि उन्हें पंचायती राज विभाग में शामिल किया जाए, लेकिन वित्त विभाग ने इस प्रस्ताव को वापस कर दिया है। वित्त विभाग ने इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया है। वित्त विभाग का कहना है, वित्त विभाग की तरफ से जो इस प्रस्ताव पर आपत्ति लगाई गई है उसमें कहना है कि जिला परिषद का जो कैडर है वो भारत सरकार के तहत जारी होने वाले फंड के अधीन आता है, यानी जिला परिषद के जो कर्मचारी हैं उन्हें भारत सरकार से जो फंडिंग होती है उसके तहत भुगतान किया जाता है, जबकि पंचायती राज के तहत जो कर्मचारी हैं उन्हें भुगतान प्रदेश सरकार की तरफ से किया जाता है। इस वजह से जिला परिषद के कर्मचारियों को पंचायती राज विभाग के अधीन नहीं लिया जा सकता है। ये वित्त विभाग की तरफ से आज एक बड़ा क्वेश्चन, जो सवाल है वो उठाया गया है और इसके साथ ही फाइल वापस लौटा दी गई है। बात डिग्री कॉलेज की करते हैं। प्रदेश भर को चार नए डिग्री कॉलेज मिले हैं और इन डिग्री कॉलेज के साथ ही इन्हें आज अधिसूचित कर दिया गया है। और इनकी बात करें ये कहाँ कहाँ कौन से जिला में खुलने हैं, तो बिलासपुर के गंडावली में डिग्री कॉलेज आज से सक, की अधिसूचना जो है वो जारी हो गई है। शिमला के कुफरी में, सिरमौर के नोहराधार में और मंडी के छतरी में अब डिग्री कॉलेज होगा। ये जो अधिसूचित हैं ये कर दिए गए हैं चार डिग्री कॉलेज पूरे प्रदेश भर में। और इसके साथ ही राहत की बड़ी खबर ये है कि इन डिग्री कॉलेज में 18 जो स्टाफ के पद हैं वो भी भरे जाएंगे। इन पदों को सृजित किया गया है और नई भर्तियां इन जो चार डिग्री कॉलेज हैं इनमें होने वाली हैं। इसके साथ ही शिमला विश्वविद्यालय के अधीन अब जो जिले हैं उन्हें बांट दिया गया है। मंडी विश्वविद्यालय और शिमला विश्वविद्यालय के अधीन जो तमाम प्रदेश के जिले हैं उन्हें बांट दिया गया है। शिमला विश्वविद्यालय की बात करें तो शिमला, सिरमौर, सोलन, बिलासपुर, हमीरपुर, ऊना, किन्नौर को शिमला विश्वविद्यालय के साथ जोड़ा गया है, जबकि जो अन्य जिले हैं उन्हें मंडी विश्वविद्यालय के साथ रखा गया है। इनकी तमाम जो गतिविधियां हैं वो मंडी और शिमला विश्वविद्यालय के साथ जोड़ दी गई हैं। अलग अलग ये गतिविधियां होंगी। अब बात करते हैं अग्निवीरों की। देश भर में अग्निवीरों को लेकर के पूर्व में हिंसात्मक जो प्रदर्शन है वो देखने के लिए मिले थे और प्रदेश भर में भी अब जो विरोध है वो सामने आया था। लेकिन अब बड़ी बात अग्निवीरों को रोजगार की शुरू हो गई है, क्योंकि चार साल की सेवा के बाद जब अग्निवीर वापस लौटेंगे तो उन्हें किस तरह से सरकारी नौकरी में रखा जा सकता है, उनके आरक्षण की व्यवस्था किस तरह से की जा सकती है, इस पे चर्चा शुरू हो गई है। और हिमाचल सरकार अब इस बात पे चर्चा कर रही है कि अग्निवीर जो चार साल की सेवा काल के बाद वापस आएंगे उन्हें सरकारी नौकरी में किस कितना आरक्षण और किस तरह से आरक्षण दिया जा सकता है। ये चर्चा शुरू करने वाला हिमाचल दूसरा राज्य है, क्योंकि इससे पहले हरियाणा में ये घोषणा हो चुकी है कि तमाम अग्निवीर जो चार साल के बाद वापस लौटेंगे उन्हें सरकारी सेवा में आरक्षण दिया जाएगा, उनकी भर्तियां जो हैं वो सरकारी सेवा में की जाएंगी। अब हिमाचल भी इस ओर कदम बढ़ा रहा है और इस पे चर्चा जो है वो शुरू हो चुकी है। हालाँकि हिमाचल में सबसे बड़ी विडंबना पचास फीसदी जो आरक्षण कोटा है उसे पूरा करना है, क्योंकि हिमाचल में पचास फीसदी का आरक्षण पूरा हो चुका है। जो पूर्व में गरीब तबके को आरक्षण दिया गया था, उस आरक्षण के साथ ही हिमाचल का पूरा कोटा जो पचास फीसदी का बनता है वो पूरा हो गया था। अब इस कोटे में अग्निवीरों को किस तरह से समाहित किया जाता है, शामिल किया जाता है, ये एक बड़ी बात आ, सामने आ रही है, क्योंकि अग्निवीर जब चार साल की सेवा से लौटकर वापस आएँगे तो उनके लिए आरक्षण की जो अनु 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 प्रतिशत है वो कितना तय होगा, इस पे चर्चा हो रही है। और इसमें सैनिक कल्याण विभाग और कार्मिक विभाग मिलकर नियम तय करने में लगे हुए हैं। प्रदेश सरकार की ओर से सैनिक कल्याण विभाग और कार्मिक विभाग को ये संदेश दिया गया है कि वे इस अग्निवीरों के लिए तमाम जो प्रबंध हैं भविष्य में आने वाले दिनों में किस तरह से उनकी भर्तियाँ हो सकती हैं सरकारी विभागों में, उसके लिए नियम तय करें। इसके साथ ही न्यायिक पहलुओं पर भी विचार किया जा रहा है। न्यायिक पहलू किस तरह से रहेंगे, भर्तियाँ अगर इस तरह से होती हैं अग्निवीरों की तो उसमें न्यायिक अड़चने कहाँ आ सकती हैं, इस के इससे इसके समाधान पर भी चर्चा हो रही है। इसके साथ आ, ही अगर पूरे देश की बात करें तो हरियाणा सरकार फिलहाल अग्निवीरों के लिए आरक्षण का ऐलान कर चुकी है। हरियाणा में जो भी अग्निवीर चार साल के सेवा काल के बाद लौटेंगे उन्हें सरकारी सेवाओं में आरक्षण मिलेगा, सरकारी सेवाओं में मौका जाने का रहेगा। बात जेबीटी की करते हैं। जेबीटी पर भी संग्राम पूरे प्रदेश भर में देखने के लिए मिल रहा है, क्योंकि जेबीटी के जो आवेदक हैं उन्होंने आंदोलन की बात कही है। 28 जून से ये काली पट्टी पहनकर विरोध जताएँगे और इसके साथ ही मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री को भी अपने संदेश भेजेंगे। इनका विरोध बीएड और बीएड को लेकर के है, क्योंकि जेबीटी के समकक्ष ही बीएड को पात्र माना जा आ, माना गया है और इसे लेकर के अब जेबीटी के तमाम जो प्रशिक्षु हैं या प्रशिक्षित जो प्रशिक्षण अपना पूरा कर चुके हैं वे अब विरोध प्रदर्शन पर उतर आए हैं और 28 जून की इन्होंने तारीख तय कर दी है। 28 के बाद इनका प्रदर्शन पूरे प्रदेश भर में शुरू हो जाएगा। बात JOAIT 817 की करते हैं। JOAIT 817 का परिणाम एक साल के बाद भी नहीं निकल पाया है और इस परिणाम को के न निकलने की वजह से जो इसके जिन्होंने परीक्षाएँ दी थी वो नाराज हो गए हैं छात्र और आवेदक, और इनका कहना है कि परिणाम के न निकलने से इनकी भर्ती में लगातार देरी हो रही है। उन्नीस हजार कुल आवेदक हैं अभ्यर्थी जिन्होंने इस परीक्षा को दिया था, JOAIT 817 परीक्षा को दिया था। और बात करें तो पिछले साल जुलाई में ही ये परीक्षा हुई थी और अभी तक इसका परिणाम जो है वो सामने नहीं आया है और इस वजह से नाराजगी देखने के लिए मिल रही है।
आज बात कांग्रेस की प्रदेशाध्यक्ष की भी करते हैं। उन्होंने बड़ा बयान पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले को लेकर के दिया है। उनका कहना है कि पुलिस भर्ती पेपर लीक की निष्पक्ष जांच से प्रदेश सरकार डर रही है और इस जांच में कुछ क्या खुलासे हो सकते हैं, इसे लेकर के आगे के कदम नहीं बढ़ाए जा रहे हैं और आईबी को जो, जो इस मामले की जो जांच है वो सीमित कर दी गई है और इसे आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है। इसे लेकर के कांग्रेस ने आज आपत्ति जताई है। TGT प्रमोशन की बात करते हैं। TGT प्रमोशन एक हजार जो TGT हैं उनके प्रमोशन की बात कही जा रही है और जुलाई महीने में इनकी प्रमोशन होगी। पूरे प्रदेश भर के ये एक हज़ार TGT हैं जो पदोन्नति का इंतज़ार कर रहे हैं लंबे समय से और अब इनके लिए प्रमोशन के जो दरवाजे हैं वो खुल गए हैं और इनका इंतज़ार ख़त्म होने वाला है। पूरे प्रदेश भर में ये जो एक हज़ार TGT हैं उनके जुलाई महीने में प्रमोट होने की जो स्थिति है वो सामने आ रही है। इसके साथ ही बात राष्ट्रपति चुनाव की करते हैं। राष्ट्रपति चुनाव के लिए आज एनडीए की तरफ से उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू ने नामांकन दाखिल कर दिया है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर भी इस नामांकन दाखिल करने के मौके पर मौजूद रहे और इसके नामांकन दाखिल करने के ठीक बाद मुख्यमंत्री शिमला लौट आए हैं और कल कैबिनेट की बैठक में हिस्सा लेंगे। इसके साथ ही कल राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त का भी चयन होना है और चयन समिति के अध्यक्ष मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ही हैं। इसके साथ ही नेता प्रतिपक्ष मुकेश अग्निहोत्री और शिक्षा मंत्री गोविंद ठाकुर भी इस समिति में शामिल रहेंगे। फिलहाल अभी तक के लिए इतना ही। मुझे राकेश शर्मा को इजाजत दीजिए। कल कैबिनेट की बड़ी बैठक है, पूरा दिन भर कैबिनेट से जुड़ा अपडेट आपके साथ साझा करेंगे। इसके साथ ही जो आपके तमाम ये सवाल सामने आ रहे हैं इन्हें भी तमाम जो विभाग जुड़े हैं उन तक पहुंचाया जाएगा। साथ ही जो हमारा बुलेटिन रहेगा उसमें भी अगला बुलेटिन जो हमारा होगा उसमें शामिल करेंगे और दिव्य हिमाचल समाचार पत्र के माध्यम से भी आपके सवालों को खबरों के रूप में प्रकाशित किया जाएगा। आप सभी हमारे साथ बने, इसके लिए आप सभी का धन्यवाद। जय हिंद।